नमस्कार वोन इंडिया में आपका स्वागत है मेरा नाम अभिनाश है IPL सीजन 14 का आगाज 9 अप्रेल से शुरू होने जा रहा है कुछ टीमों ने तैयारियां शुरू कर दी है IPL को लेकर उत्सा दिन बदिन बढ़ता जा रहा है 30 मई तक इस बार IPL चलेगा और फाइनल मुकाबला एहमताबाद में खेला जाएगा हर बार की तरह इस बार भी कई युवा खिलाडी बड़े टोर्नामेंट में अपना दम दिखाते हुए नजर आएंगे साथ ही कई उम्रदराज खिलाडियों को भी हम लोग खेलते हुए देखेंगे इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे हैं उन तीन खिलाडियों के बारे में जो सबसे कम उम्र के हैं पर IPL में दम दिखाते हुए नजर आएंगे पहला नाम आकाश सिंग का है आकाश की उम्र 18 साल है और उन्हें राजस्थान रोयल्स के टीम ने 20 लाक रूपे की बेस प्राइस में खरिदा है वो अंडर 19 भाड़ते टीम का हिस्सा भी रहे हैं आकाश सिंग को पिछले साल आईपिल के दोरान राजस्थान रोयल्स ने अपनी टीम में शामिल किया था लेकिन मैच खेलने का मौका नहीं मिला था इस बार उम्मीद करेंगे कि आकाश को राजस्थान रोयल्स मैच खेलने का मौका दे दूसरा नाम यशस्वी जैस्वाल का है यशस्वी जैस्वाल का ये दूसरा आईटिन सीजन होगा इससे पहले राजस्थान डॉयल्स के लिए वो एक सीजन खील चुके हैं ये शास्वी जैसवाल इस समय 19 साल के हैं पिशला सीजन उनके लिए ठीक नहीं रहा था ज़्यादा मौके नहीं मिले पर राजस्थान रोयल्स के लिए अब तक उन्होंने तीन मुकावलों में 40 रन ही बनाए हैं संजू समसं के कप्तान बनने के बाद हम ये उमीद कर सकते हैं कि ये शास्वी जैसवाल को इस सीजन उपरी करम में ज्यादा समय बिताने का मौका मिलेगा तिसरा नाम इस लिश्ट में सचीन तेंदुलकर के बेटे अरजुन तेंदुलकर का है अरजुन तेंदुलकर को पहली बार IPL में खरीदा गया है IPL निलामी में मुंबई इंडियन्स ने उन्हें 20 लाक रुपेयों की बेस प्राइस में खरीदा है तिंदुलकर ने हाली में घरेलू क्रिकेट में डेब्यू किया था हरियाना के खिलाफ सेयर मुष्टाक अली टॉफी में अरजुन तिंदुलकर खेलते हुए दिखाई दिये थे चुकि मुंबई हमेशा युगा खिलानियों को मौका देता है तो हो सकता है कि शुरुवाती के कुछ मुकाबलों में अरजुन तिंदुलकर को खेलते हुए देखें इस खबर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया के साथ